शिक्षण संस्थान में हिंदू मुसलमान का एक मामला मध्य प्रदेश के उज्जैन से भी सामने आया। आरोप है कि वहां एक मिशनरी स्कूल में बोर्ड पर जय श्री राम लिखने पर बच्चों को फटकार लगाई गई। इसे लेकर स्कूल कैंपस में एबीवीपी कार्यकर्ताओं ने जमकर हंगामा किया, प्रदर्शन किया, नारेबाजी हुई। हंगामा, बवाल, नारेबाजी। एक कान्वेंट स्कूल में प्रदर्शन हो रहा है। स्कूल प्रबंधन के खिलाफ नारे लगाए जा रहे हैं। हनुमान चालीसा पाठ हो रहा है। नाराजगी ऐसी है कि स्कूल को चेतावनी दी जा रही है, सबक सिखाने की बात कही जा रही है।
तो मेरे मित्रों, मेरे दोस्तों, ये निर्भर अब आप पे करता है कि यदि कोई भी समस्या, कोई भी विषय आपको आता है और यदि आपको सदस्यता से मना करते हैं तो आपको हमें सूचना प्रदान करनी है।
ये उज्जैन का एक मिशनरी स्कूल है और स्कूल परिसर में एबीवीपी कार्यकर्ता प्रदर्शन कर रहे हैं। एबीवीपी कार्यकर्ताओं ने उस वक्त स्कूल कैंपस में हंगामा शुरू कर दिया जब आरोप लगा कि यहां बच्चों ने क्लासरूम में बोर्ड पर जय श्री राम लिखा तो उन्हें डांटा फटकारा गया।
एक विषय सामने आया था कि एक जय श्री राम का नारा जो था वह एक बच्चे ने लगा दिया था, तो उसको वहाँ पर वहाँ के शिक्षकों द्वारा मतलब पीटा गया और प्रताड़ित किया गया, अभद्र व्यवहार किया गया। उसके विरोध में विद्यार्थी परिषद ने यह विषय उठाया था।
आरोपों के मुताबिक स्कूल में छात्रों से यह भी कहा गया कि टीका लगाकर स्कूल ना आए, कलावा भी ना बांधे।
अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद उज्जैन महानगर को निरंतर यह विषय संज्ञान में आ रहा था कि कार्मल कॉन्वेंट स्कूल जो है वहाँ का जो प्रशासन है वह छात्रों को प्रताड़ित कर रहा था कि आप टीका ना लगाएं, आप कलावा ना पहने, और निरंतर ऐसी समस्याएं लंबे समय से आ रही थी, ऐसी शिकायतें बार बार आ रही थी। तो विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं ने उस चीज़ को विषय में संज्ञान में लिया और कल वहां जाकर प्रदर्शन किया और वहां के स्टाफ के खिलाफ यह मांग की कि जो भी दोषी है उनको हटाया जाए और उनके सद्बुद्धि के लिए भजन किया, हनुमान चालीसा पाठ किया और राष्ट्र शक्ति, छात्र शक्ति, राष्ट्र शक्ति के नारे को बुलंद किया।
स्कूल में हुए इस विवाद ने तूल पकड़ लिया। एबीवीपी के कार्यकर्ता स्कूल परिसर में पहुंच गए। कैंपस में ही हनुमान चालीसा का पाठ शुरू कर दिया। उस वक्त पुलिस भी मौके पर मौजूद थी। उनकी मौजूदगी में स्कूल में विरोध प्रदर्शन जारी रहा।
काफी देर तक एबीवीपी कार्यकर्ताओं का प्रदर्शन चला।
तो एबीवीपी के छात्र थे, वो अपना सदस्यता अभियान के लिए गए थे। मैनेजमेंट के साथ में वहाँ पे उनकी बातचीत हुई, पुलिस बल भी मौके पे मौजूद था और शांतिपूर्वक उनका कार्यक्रम।
सर, इसमें बताया जा रहा है कि किसी छात्रों ने वहाँ पर बोर्ड पर जय श्री राम लिखा था, वहाँ के टीचर ने हटाया, उसके बाद एबीवीपी के छात्रों को।
नहीं, इस तरीके की कोई शिकायत आएगी तो कार्रवाई की जाएगी।
अलग अलग शहरों के स्कूल से सामने आए हिंदू मुस्लिम विवाद को लेकर राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग भी सख्त है। आयोग ने इन मामलों पर नाराजगी जाहिर की है। aaj tak से खास बातचीत में एनसीपीसीआर के चेयरमैन प्रियांक कानूनगो ने कहा है कि उज्जैन के मामले को लेकर भी आयोग जांच करेगा।
में भी एक मामला आया है, उसमें स्कूल प्रबंधन ने बच्चों को डांटा और काफी हरास किया, जिसमें जय श्री राम उन्होंने लिखा था।
उज्जैन वाला आप बता दीजिए, जांच करवा लेंगे। उज्जैन वाले में आप बता दीजिए, महू वाली मेरी जानकारी, मैंने मेंबर को मैंने
महू में क्या एक्शन होना चाहिए, क्योंकि उसमें कलावा और सब पहनने वाले लोग बच्चों को।
आयोग की सदस्य को निर्देशित किया है, वो वहां जाएगी, जांच करके हमको रिपोर्ट देंगे, उसके बाद हम निर्देश देंगे।
आरोप गंभीर है, आरोपों की जांच जारी है, लेकिन ऐसे मामलों के सामने आने के बाद कई सवालात उठ रहे हैं। संदीप कुलश्रेष्ठ, उज्जैन, aaj tak। देखिए, जो आरोप उज्जैन के स्कूल के शिक्षकों पर लगा है, कुछ वैसा ही इल्जाम जम्मू कश्मीर के कठुआ के शिक्षकों पर भी है। वहां भी 10वीं के एक छात्र की जमकर पिटाई कर दी गई और ऐसी पिटाई कि पीड़ित को अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा।
ये कैसी तालीम है स्कूल में? ये क्या हो रहा है? आखिर कौन दे रहा नफरत की तालीम? धर्म के नाम पर ऐसा जुल्म हो रहा है कि सुनकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं।
उधर सर ने मारा मुझे, फिर घर वाले सुबह इधर ले आए।
क्यों मारा? किसा?
मैंने उधर बोर्ड के ऊपर जय श्री राम लिखा था, उसकी वजह से।
मजहब की आड़ में धार्मिक कट्टरता फैलाया जा रहा है। जो मुद्दे अब तक सियासी हथियार के रूप में इस्तेमाल होते रहे हैं, अब उनकी एंट्री स्कूल की दहलीज तक हो गई है। जम्मू कश्मीर में कठुआ के एक सरकारी स्कूल में कुछ ऐसा हुआ जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। उसी अपराध को लेकर वहां के छात्रों में जबरदस्त गुस्सा है, लोगों में नाराजगी है। कठुआ के बनी इलाके में स्थित एक सरकारी स्कूल का ये 10वीं क्लास का छात्र है, उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
साथ स्कूल के प्रिंसिपल और एक टीचर लेक्चरर है, उसके द्वारा मारपीट की गई और कमरा बंद करके ऑफिस के अंदर उसको मारा पीटा गया। तो उसको एडमिट भी किया गया है बच्चे को हॉस्पिटल में। उसके बाद इस इंसिडेंट के बाद जो स्कूल के बच्चे थे हाई सेकेंडरी स्कूल बनी में, 700-800 बच्चों की तादाद के साथ जो लोकल हमारे लीडर हैं, PRI हैं, DDC, sarpanches और लोकल लोग जो हैं, ये सब इनके साथ थे। ये प्रोटेस्ट एक कर रहे थे उनके अगेंस्ट एक्शन के लिए। तो जो भी हालात हुए इसकी जानकारी हायर अथॉरिटी को दी गई और DC साहब ने तुरंत इस पर कार्रवाई करते हुए एक इंक्वायरी कमेटी का गठन किया है।
आरोप है कि हिंदू छात्र ने अपने स्कूल में बोर्ड पर जय श्री राम लिख दिया। बस इतनी सी बात पर स्कूल के प्रिंसिपल और एक टीचर का गुस्सा फूट पड़ा। पीड़ित बच्चे के मुताबिक दोनों ने उसकी बेरहमी से पिटाई की।
उधर सर ने मारा मुझे, फिर घर वाले सुबह इधर ले आए।
क्यों मारा?
किस्सा
मैंने उधर बोर्ड के ऊपर जय श्री राम लिखा था, उसकी वजह से।
किस किसने मारा?
फारूक डॉक्टर ने, प्रिंसिपल ने।
फारूक डॉक्टर क्या है वो?
वो लेक्चरर है उर्दू।
और प्रिंसिपल ने मारा?
हाँ जी।
क्या बोला आपको?
बोला कुछ नहीं, ऐसे ही मारते रहे।
क्या बोला कि आपने जय श्री राम लिखा है?
हाँ।
और कौन था आप
उस वक्त जब मारा?
आओ तो उधर बहुत से
जब मारा?
किसी ने नहीं बोला?
ना।
पहले बाहर मारा, फिर अंदर ले गए,
हाँ। हाँ, फिर ब्रांड ब्रांड मारते मारते अंदर ले गए ऑफिस में।
डंडे लिए थे
ना सही लातों से, हाँ।
लात घूंसों से।
अभी कहाँ है आपको?
प्रिंसिपल के रूम में लेके भी मारा।
हाँ जी।
सवाल है कि आखिर इस छात्र की क्या गलती थी? क्या स्कूल में बोर्ड पर जय श्री राम लिख देना गुनाह हो गया? स्कूल प्रिंसिपल, टीचर इतने निर्मम कैसे हो गए?
चोट कहाँ कहाँ आई है आपको अभी?
चोट ये कुछ हुआ है और इधर पीठ में दर्द हो रहा है।
अच्छा, पीठ में भी दर्द हो रहा है?
और पाँव। हाँ जी।
डंडे से मारा या और किसी से?
ना, लातों से और मुक्कों से।
लात से और मुक्कू से भी मारा।
हाँ जी।
फिर रात को आपने घर में अपने पेरेंट्स के साथ बात की?
ना, पेरेंट्स मैंने बोला नहीं था, मास्टर ने बोल था।
अच्छा, फिर यहाँ हॉस्पिटल कौन लेके आया आपको?
हाँ जी। सुबह आए पापा आए थे सुबह।